शुक्रवार की सुबह भागलपुर के नवगछिया प्रखंड के मदरौनी स्थित प्राथमिक मध्य विद्यालय में एक भयानक घटना घटित हुई है, जहां मिड डे मील का खाना बनाने के दौरान गैस सिलेंडर ब्लास्ट हो गया, जिसमें स्कूल के प्रधानाचार्य इंद्रजीत कुमार, सहायक शिक्षक विपिन कुमार और रसोई कर्मी सविता देवी गंभीर रूप से घायल हो गई। घटना को लेकर प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि जब रसोई कर्मी घरेलू गैस सिलेंडर में रेगुलेटर लगा रही थी, तभी अचानक तेज धमाके के साथ सिलेंडर फट गया। ब्लास्ट इतना जोरदार था कि स्कूल की दीवारों में दरारें आ गई और आसपास के आधा किलोमीटर दूर तक इसकी आवाज़ सुनी गई। वहीं इस हादसे में घायल हुए तीनों लोगों को तुरंत नवगछिया अनुमंडलीय अस्पताल ले जाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उनकी गंभीर स्थिति को देखते हुए डॉक्टरों ने उसे बेहतर इलाज के लिए भागलपुर के जवाहरलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल रेफर कर दिया। डॉक्टर के अनुसार प्रधानाचार्य इंद्रजीत कुमार की हालत सबसे गंभीर बताई जा रही है। उनके चेहरे पर जख्म उभर आए हैं। स्कूल के शिक्षक मुकेश कुमार ने बताया कि गैस सिलेंडर में रेगुलेटर लगाते समय गैस लीक हो गई, जिसके कारण आग लगने से सिलेंडर ब्लास्ट हो गया। वहीं घटना की सूचना मिलते ही नवगछिया पुलिस मौके पर पहुंची और मामले की जांच में जुट गई है। हालांकि ब्लास्ट की घटना के बाद स्कूल परिसर में अफरा तफरी मची रही। गनीमत यह रही कि वहां छात्रों को किसी प्रकार की कोई हानि या नुकसान नहीं हुआ।
मतलब लगा रहे थे और मतलब आजे लगा रहे थे, फर्स्टे लगा रहे थे, इसलिए जल नहीं रहा था।
हाँ। हाँ। हम्म।
ये घटना आपका प्राथमिक विद्यालय मदरौनी प्रखंड रंगरा चौक के अंतर्गत पड़ता है, वहाँ स्थापित पदस्थापित है। उसी बीच में ये घटना घटी है।
किस चीज़ से घटना घटी?
गैस से गैस से ब्लास्ट हो गया था।
गैस से। गैस क्या हुआ, ब्लास्ट हो? अच्छा, क्या कर रहे थे गैस मौसम?
वो जल नहीं रहा था, फर्स्टे लगाइए रहे थे, रेगुलेटर लगा रहे थे, इसी दरमियान में लग रहा है जो कि ये चीज़ हादसा।
कितने लोग घायल हैं?
घायल तीन आदमी हैं, प्रधानाध्यापक हैं, सहायक हैं और एक रसोईया है।
कौन कौन है?
हाँ, मायागंज नहीं, पहले नौगछिया गया, नौगछिया से रेफर यहाँ किया गया, लेकिन बच्चे के साथ में कोई हताहत घटना नहीं।
सभी को मायागंज ले गया। घटना के वक्त स्कूल में कितने बच्चे थे?
लगभग पचहत्तर अस्सी के आसपास बच्चे।
बच्चे।
हाँ, बच्चे सुरक्षित हैं, बच्चे को कहीं कुछ।
घायल का क्या नाम है उनका?
इंद्रजीत प्रधानाध्यापक हुए, विपिन कुमार हुए सहायक शिक्षक हुए और सविता देवी रसोईया।
हम्म। हम्म।